नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है और एक नई वीडियो के साथ। तो फिर बिना इंट्रो में टाइम वेस्ट के वीडियो में आगे बढ़ते हैं, then let's start.
So friends, आज के वीडियो में हम दो चीज़ सीखेंगे। अगर आपकी एलईडी की जो कंट्रोलर बोर्ड है वो ख़राब हो जाए तो कैसे आप इसे डायरेक्ट एसी से चला सकते हैं, और साथ ही साथ अगर आप कहीं से नए कंट्रोलर बोर्ड जुगाड़ भी कर लेते हो तो उसे कैसे इसमें लगाएंगे। और एक इम्पॉर्टेंट बात गाइस, अगर आपको इलेक्ट्रिक के बारे में नॉलेज ना हो तो इसे ट्राई मत कीजिएगा। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो हमने एलईडीज की चेन को डायरेक्ट यहाँ पर एसी से कनेक्ट कर दिया है और कंट्रोलर बोर्ड हटा दिया है। लेकिन कौन-कौन सी वायर को हमको कहाँ पर लगाना होगा ये हमें जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए गाइस, सारा कनेक्शन खोल के आपको पहले से दिखाते हैं। सो गाइस, ये रहा सारा कनेक्शन हमने खोल दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हो दो वायर, और इन दोनों वायर को आप बहुत अच्छी तरीके से अगर देखेंगे तो इसमें देखेंगे कुछ देर गैप करके एलईडीज लगे हुए हैं, जो कि कुछ इस तरह को आपको मिलेगा देखने को। सो कंट्रोलर बोर्ड के बिना आपको सारे एलईडी को जलाने के लिए इन दोनों वायर को आपको एक साथ जोड़ना होगा। कुछ इस तरह से आपको दोनों वायर को एक साथ जोड़ना होगा और जोड़ने के बाद ये एक पॉइंट आपकी रेडी हो गया एसी के लिए। उसके बाद गाइस आपको और एक वायर मिलेगा जिसमें कोई भी एलईडी लगा हुआ नहीं रहेगा, जो बिल्कुल खाली होगी, और ये आपकी एसी की दूसरी पॉइंट होगी। तो चलिए इसको आपको लगा के दिखाते हैं। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो आपको जैसे बोला था वैसे ही हमने यहाँ पर दोनों वायर को एक साथ जोड़ दिया है और दूसरी पॉइंट को भी हमने कुछ इस तरह से जोड़ दिया है। तो चलिए आप इसे टेस्ट करते हैं। सो फाइनली हमने यहाँ पर सारा कनेक्शन कंप्लीट कर लिया है और यहाँ पर हमने सेफ्टी के लिए दोनों वायर पे टेप लगा दिया है। तो चलिए आप स्विच प्रेस करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो एलईडी कंटिन्यूअस जल रहा है। अब चलिए इसमें कंट्रोलर बोर्ड कैसे लगाते हैं वो सीखते हैं। सो गाइस, ये रहा कंट्रोलर बोर्ड की सर्किट, जिसकी आप पीछे की तरफ देखोगे तो एक साइड पे आपको तीन कनेक्शन दिखाई देगा, जिस साइड पे थायरोस्टर लगा रहेगा और ये कुछ ट्रांजिस्टर की तरह दिखता है जो कि ये है। सो, इस साइड पे आपको थ्री कनेक्शन देखने को मिलेगा, जो कि एक, दो और ये है तीन। और इस साइड पे एलईडीज की जो थ्री वायर्स है वो इस साइड पे लगेगी। और गाइस, जिस साइड पे ये स्विच लगा रहेगा उस साइड को अगर आप पीछे की तरफ देखोगे तो यहाँ पर आपको दो कनेक्शन दिखाई देगी, जो कि एक ये है और दूसरा ये। यहाँ पर आपको एसी को इनपुट देना होगा, यानी एसी का जो दो वायर है वो यहाँ पर सोल्डरिंग होगा। तो चलिए सबसे पहले इसे सोल्डरिंग करते हैं। सो, यहाँ पर हमने एसी की पॉइंट को सोल्डरिंग कर दिया है, जो आपको पहले बताया था स्विच की तरफ, यहाँ पर आप देख सकते हो। सो गाइस, अब आती है एलईडीज की थ्री वायर को सोल्डरिंग करने की बारी। सो यहाँ पर आपको कुछ बात ध्यान देने वाली है। सो जिस दो वायर में एलईडीज लगे हुए रहेंगे गैप गैप करके, उन दोनों वायर को आपको थायरोस्टर की दोनों पॉइंट में सोल्डरिंग करना होगा, यानी यहाँ पर आपको सोल्डरिंग करना पड़ेगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों वायर को आपको थायरोस्टर की दोनों पॉइंट में कुछ इस तरह से सोल्डरिंग करना पड़ेगा।
और जो वायर बिल्कुल खाली होगी, जिस पर एक भी एलईडी नहीं लगा रहेगा, वो वायर जाएगी इस पॉइंट पे। और इसकी ट्रैक को अगर आप फॉलो करें तो आप देखेंगे ये डायरेक्ट एसी से कनेक्ट रहता है। ओके गाइस, हमारा सारा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। आप इसे टेस्ट करने की बारी, तो चलिए इसे टेस्ट करते हैं। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो एलईडीज आप कंट्रोलर की मदद से चल रहा है, यानी कंट्रोलर के थ्रू ये एलईडीज कंट्रोल हो रही है, यहाँ पर आप देख सकते हो। Okay guys, thanks for watching my video. If you like my video then please share it and subscribe my channel. Thank you.